दोस्तों, हम स्वर संधि पढ़ रहे थे और पिछले ऑडियो लेक्चर में हमने गुण संधि के बारे में पढ़ा था। आज हम डिस्कशन करने वाले हैं वृद्धि संधि के बारे में। और वृद्धि संधि में दोस्तों, सबसे पहले मैंने संधि पढ़ाने से पहले ये कहा था कि आपको दो पार्ट बनाने हैं, number one part, number two part और बराबर इक्वल करना है कि पहले पार्ट और दूसरे पार्ट को जोड़ना है और फिर क्या करना है, बराबर करके उसका रिज़ल्ट आएगा। तो बात करें हम कि आ, कोई सा भी वर्ड रहता है, जैसे हमने कुछ भी, जैसे हम बात करें गुण संधि में मैंने बात करी थी नरेंद्र की, तो नर धन इंद्र। तो दोस्तों पहला पार्ट है तो पहले पार्ट में नरेंद्र का संधि विच्छेद करेंगे तो नर धन इंद्र बनेगा, तो न र जो आ रहा है। तो दोस्तों जो पहला पार्ट है, पहले पार्ट का पहला शब्द जो है उस शब्द में क्या करना है कि लास्ट अक्षर को देखना है। जैसे न नरेंद्र, तो न र र में अ को देखना है, इंद्र तो इंद्र जो सेकंड पार्ट है, सेकंड पार्ट का हमको फ़र्स्ट पार्ट फ़र्स्ट अक्षर देखना है। तो ये आप समझ चुके होंगे, या समझना ज़रूरी है, तभी आप संधियाँ समझ पाएँगे। आज हम डिस्कशन करने वाले हैं वृद्धि संधि के बारे में। और वृद्धि संधि के बारे में दोस्तों सबसे पहले आप पिछले ऑडियो की तरह ही इसमें क्या करें, दो पार्ट तैयार करें। एक होती जैसे कि पहला पार्ट में दो पार्ट बनाएँगे तो पहले पार्ट और इसके बाद में दूसरा पार्ट, पहला पार्ट प्लस में दूसरा पार्ट, फिर बराबर, ये ये आपको फार्मूला अपनाना है। तो वृद्धि संधि की बात करें दोस्तों, तो वृद्धि संधि में क्या अ अनार का और अ आम का, ये पहले पार्ट में लिखना है। फिर धन ए एड़ी का, ए एनक का, ओ ओखली का या ओ औरत का, इनको जोड़ने पर, ये सेकंड पार्ट, इनको जोड़ने पर हमारे पास क्या है, ए बड़ा ए आए यानी कि ए एनक का है या अ औरत का है, तब हम इनको हम कर सकते हैं आसानी से। और इसकी किताबी लैंग्वेज देखते हैं तो दोस्तों अ अनार का या अ आम के बाद ए एड़ी का या या एनक का आए तो दोनों के मेल से एनक हो जाता है, और अ और आ के बाद ओ या औ आए तो दोनों के मेल से क्या हो जाता है, औ हो जाता है। जैसे एग्जाम्पल देखते हैं। और वृद्धि संधि, तो वृद्धि संधि की बात करें दोस्तों, पहले गुण संधि की बात करें तो गुण संधि में हमने देखा कि जहां इसका एक शॉर्टकट फार्मूला ये है कि आप कोई सा भी नाम देखेंगे उसमें बीच में एक मात्रा दिखाई दे, यानी कि एक ही मात्रा दिखाई दे या ओ की मात्रा दिखाई दे, यानी एक डंडा दिखाई दे या दो डंडे दिखाई दे, वो कौन सी संधि होगी, गुण संधि होगी। और उसी में दोस्तों हम क्या कर दे, एक मात्रा और बढ़ा दे तो वो क्या हो जाएगी, वृद्धि संधि। अब गुण संधि के उदाहरण देखें, जैसे कि नरेंद्र, सुरेंद्र, पुष्पेंद्र, सत्येंद्र, नरेंद्र, नरेश, परमेश्वर, सोमेश, कमलेश, दीपेंद्र, महेंद्र, यथेष्ट, राजेंद्र, महेश, उमेश, कमलेश, रमेंद्र, राकेश, विरोचित। ये दोस्तों क्या है, सब में कोई सा नाम भी देखेंगे तो उसमें बीच में ए की मात्रा लग रही है, यानी कि एक डंडे वाली मात्रा लग रही है तो वो समझ जाइए कि वो कौन सी संधि हो जाएगी, गुण संधि। और बात करें कि गुण संधि में ही क्या होता है कि बीच में ओ की मात्रा लग जाए, जैसे कि परोपकार, हितोपदेश विरोचित, सूर्योर्जा, जलोर्मी, महोदय, महोत्सव ये मात्रा लग जाए तो दोस्तों वो भी क्या हो जाएगा, गुण संधि हो जाएगी। आगे की बात करें, वृद्धि में जस्ट इसका आ, क्या करेंगे कि नरेंद्र है, सुरेंद्र है, पुष्पेंद्र है, इन सभी में दोस्तों एक एक मात्रा लगी है, एक ही मात्रा लगी है, एड़ी की मात्रा लगी है। अब हमको वृद्धि संधि में क्या करना है, इनमें एक और एक एक मात्रा की वृद्धि कर देनी है। जैसे आई की मात्रा लग जाती है उसे हम वृद्धि कहेंगे, जहां ओ की मात्रा लग रही थी छोटा ओ, यहाँ पर क्या करेंगे हम बड़ा ओ की मात्रा लगा देंगे। तो वही चीज हम आज देखने वाले हैं। मैंने जैसे कहा आपको कि अ और आ पहले पार्ट में प्लस में क्या आएगा, छोटा ए या बड़ा ए, बड़ा ओ या छोटा ओ, बराबर से आंसर क्या निकलना चाहिए, ए और औ की मात्रा। तो एग्जाम्पल देखते पहले, अ अनार का और ए एड़ी का, ये मिलकर क्या बन जाते हैं, ए एनक का बन जाते हैं। अ अनार का धन ए एड़ी का बराबर से क्या बन जाते हैं, ए एनक का बन जाते हैं। जैसे एक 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 धन एक, तो दोस्तों यहाँ पर क्या हो रहा है, एक धन एक, एक क, क आ रहा है, पहले आ, पहले पार्ट का लास्ट अक्षर देखना है और सेकंड पार्ट का फर्स्ट अक्षर देखना है। तो एक और एक, एक धन एक, एक एक हो रहा है। आई की मात्रा आ रही एकाइक, एकाइक बोल सकते हैं उसको, आई की मात्रा है। तो एक क, क में अ की मात्रा आ रही है और एक उसमें क्या आ रहा है, ए की मात्रा आ रही है, तो बराबर से क्या बन रहा है, एक एक। फिर बात करें लोकेशना, लोक धन ऐषणा, तो लोक क, क में अ की मात्रा और ए एड़ी का आ रहा है ऐषणा, लोकेशना। फिर बात करें अ अनार का मिलाएं और अ एन, अ अनार का मिलाएं प्लस में ए एनक का मिलाएं तो बराबर से भी क्या बनेगा, एनक का ही बनेगा। जैसे मतेक्य, तो मत धन ऐक्य, मत त में अ की मात्रा आ रही है, धन ऐक्य, ऐक्य दोस्तों आई की मात्रा आ रही है, जिसमें लंबा जो डंडा है उसे हम ए बोलेंगे, आई की मात्रा बोलेंगे तो मतक्य। फिर इसी को आगे देखे धनेश्वर्य, तो धन धन ऐश्वर्य, धन अ की मात्रा आ रही है, ऐश्वर्य में ए एनक की मात्रा आ रही है, तो धनेश्वर्य। फिर बात करते हैं हम आ यानी आम के, आम का प्लस एड़ी का बराबर से क्या बनेगा, एनक का। आ धन ए बराबर से बड़ा ए, तो क्या बनेगा, सदैव। सदैव में दोस्तों सदा धन एव, तो सदा धन एव में क्या आएगा? सदा। फ़र्स्ट पार्ट में हमको यही देखना है कि फ़र्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट बराबर से क्या बनता है। तो फ़र्स्ट पार्ट में आपको मैंने बताया दोस्तों कि आ की मात्रा नीचे है, यानी कोई सा शब्द लिखा है, दो पार्ट तैयार कर रहे हैं तो दो पार्ट में अलग अलग शब्द हमने बनाए। तो सदा लिखा तो सदा में दोस्तों हमको लास्ट अक्षर देखना है और सेकंड पार्ट का फ़र्स्ट अक्षर देखना है। ये भी ध्यान रखें कि फ़र्स्ट पार्ट के फ़र्स्ट शब्द में क्या करना है, लास्ट अक्षर, और सेकंड पार्ट के इनमें फ़र्स्ट अक्षर देखना है। तो सदैव सदा धन एव, सदा आ की मात्रा आ रही है और सेकंड पार्ट में ए की मात्रा आ रही है तो सदैव। तथैव तथा धन एव तो तथा में आ की मात्रा और एव में ए एडी का। आगे बात करें आम का और ए एनक का, इनको मिलाकर बनाएँगे तो वो भी क्या बनेगा, ए एनक का ही बनेगा। जैसे महेश्वर्य तो महाधन ऐश्वर्य, रमेश्वर्य रमाधन ऐश्वर्य। अब बात करें अनार का धन ओखली का बराबर से क्या बन जाता है, ओ औरत का बन जाता है। जैसे वनौषधि, वन धन औषधि, वन धन औषधि औषधि, व न न में क्या आ रहा है, अ की मात्रा और औषधि में ओ ओखली का आ रहा है, तो दोनों मिलाकर औ बन जाता है, यानी कि वनौषधि। दंतोष्ठ, दंत धन ओष्ठ, दंत में अ की मात्रा आ रही है, ओष्ठ में औ की, ओ की मात्रा आ रही है, तो और आगे चलकर क्या बन जाते हैं, औ बन जाते हैं, दंतोष्ठ। अ धन औ की मात्रा बराबर से क्या बनता है, औ। परम धन औदार्य परमोदार्य, परम धन औषध परमौषध। महोज महोजस्वी, तो आ और ओ मिलकर औ बन जाता है, बड़ा आ धन छोटा ओ बराबर से औ की मात्रा बन जाती है। महोजस्वी, तो दोस्तों महाधन ओजस्वी, महोज महाधन ओज महोज, बड़ा आ और बड़ा औ मिलकर क्या बनता है, औ की मात्रा बन जाती है। जैसे महा महोषध, तो महाधन औषध, महोषध में क्या बनेगा, महाधन औषध, महाधन औषध। महोदार्य, महाधन औदार्य, तो क्या बनेगा, महोदार्य। तो दोस्तों आप समझ चुके होंगे कि पहले गुण संधि में हमने क्या देखा कि बीच में एक की मात्रा दिखाई दे, एक डंडे वाली एडी का दिखाई दे और, और ओ की मात्रा दिखाई दे, मतलब छोटे एक की मात्रा, ए की मात्रा और छोटा ओ की मात्रा बीच में, जैसे पुष्पेंद्र, नरेंद्र, दीपेंद्र, महेंद्र, यथेष्ट, ये देखा हमने नाम, और वीरोचित, महोत्सव, सूर्योर्जा, जलोर्मी, महोदय, ये सब क्या देखा बीच में कि दोस्तों एक, एक डंडे वाली मात्रा, चाहे एक की मात्रा हो चाहे ओ की मात्रा हो, एक डंडे वाली। अब उसी में हमने क्या कर दिया, एक मात्रा की और वृद्धि कर दी, तो कौन सी संधि बन गई, वृद्धि संधि। तो वृद्धि संधि में हमने क्या किया दोस्तों कि आ, जहाँ एक मात्रा थी वहाँ पर दो मात्रा लगाने लगे। जैसे एक एक, लोकेशना, मतेक्य, सदैव, तथैव, ये दोस्तों हमने एक मात्रा लगाने लग गए मतलब दो मात्रा लगाने लग गए, आई की मात्रा लगाने लग गए, यानी एनक की मात्रा लगाने लग गए। और औ की मात्रा, जैसे कि बात करें हम महोषध, महोदार्य या परमार्ध परमोदार्य, परमो या बोल सकते हैं परम औदार्य और परमौषध, ये सब इनमें हमने औ की मात्रा ने की एक में क्या हो गई, एक मात्रा में और वृद्धि हो गई, तो उसको वृद्धि संधि कहा। उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। मिलते हैं हम लोग नए लेक्चर के साथ। जब तक दोस्तों स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए और खुश रहिए। जय हिंद।